Hay Guys, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे top 10 worst CGI effect movies के बारे में। आपने काफ़ी बार बहुत सारी हॉलीवुड की मूवीज़ देखी होंगी जिन मूवीज़ के अंदर बहुत सारा सीजीआई और वीएफएक्स का यूज़ किया जाता है और हम लोगों को पता भी नहीं लगता कि यहाँ पे सीजीआई का यूज़ किया गया, वो इतने ज़्यादा वेल फिनिश्ड होते हैं, इतने ज़्यादा रियलिस्टिक होते हैं, लेकिन काफ़ी बार हमें साफ साफ ये पता लग जाता है कि यहाँ पे वीएफएक्स का यूज़ किया गया है क्योंकि वो बिल्कुल भी रियलिस्टिक नहीं लगते, वो कार्टून की तरह लगते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं कुछ मूवीज़ की बात करेंगे। सो बिना किसी देरी के let's start this video. हमारा टेंथ Worst CGI effect है कैट वुमन मूवी का जो आई थी 2004 में। ये एक एक्शन फैंटेसी मूवी है। ये एक सुपर हीरो मूवी है जो कैट वुमन नाम की एक सुपर हीरो के ऊपर बेस्ड है। इस मूवी के सीजीआई वहां पे खराब हो जाते हैं जब कैट वुमन अपने दुश्मनों से लड़ रही होती है और वहां पे एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग पे बिल्लियों की तरह उछल के जाती है। वहां पे साफ साफ पता लगता है कि यहाँ पे किसी एनिमेटेड कैरेक्टर का यूज किया गया है, वो सीजीआई बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे। इस मूवी का बजट तो ठीक ठाक था, इस मूवी का बजट सौ मिलियन डॉलर के करीब था, लेकिन फिर भी इसके वीएफएक्स इतने ठीक ठाक नहीं थे। हो सकता है इस मूवी की सीजीआई टीम के पास टाइम ना हो, इस मूवी को जल्दी से जल्दी रिलीज करना हो, इसीलिए उन लोगों ने अनफिनिश्ड वर्क हम लोगों के सामने प्रेजेंट कर दिया और हो सकता है शायद इसीलिए ये मूवी फ्लॉप हो गई। इस मूवी का बजट था 100 मिलियन डॉलर, लेकिन उसके बावजूद इस मूवी ने 84 million dollar world wide collection किया था। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले 3.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारा नेक्स्ट Worst CGI effect है द मम्मी रिटर्न्स मूवी का जो आई थी 2001 में। ये एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी मूवी है। इस मूवी का आपको वो सीन तो याद ही होगा जब इमोटेप और ओकॉनल उतावले होते हैं स्कॉर्पियन किंग यानी बिच्छू राजा को मारने के लिए, क्योंकि जो भी उसको पहले मारेगा वो उसकी पूरी सेना का शासक बन जाएगा और ये लोग इसीलिए स्कॉर्पियन किंग को मारना चाहते हैं। लेकिन जैसे ही स्कॉर्पियन किंग हमारे सामने आता है हम थोड़ा सा डिसअपॉइंट होते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमको साफ साफ पता लगता है कि यहाँ पे एक एनिमेटेड कैरेक्टर का यूज किया गया है। यहाँ पे द रॉक का कोई भी मोशन कैप्चर नहीं है, यहाँ पे डायरेक्टली उनके एक एनिमेटेड वर्जन को हमारे सामने लाया गया है जो कि आधा इंसान और आधा स्कॉर्पियन है। बस इस मूवी का यही एक पार्ट था जिसमें हम थोड़ा डिसअपॉइंट होते हैं। बाकी मूवी तो बहुत अच्छी है, इसकी स्टोरी भी बहुत अच्छी है। इस मूवी के तीन पार्ट्स आए हैं और तीनों ही हिंदी में अवेलेबल हैं, आप तीनों को देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले 6.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारा next worst CGI effect scene है along came a spider movie का जो आई थी 2001 में। ये एक ड्रामा थ्रिलर मूवी है। अगर आपने ये मूवी देखी है तो आपको इस मूवी का वो सीन तो याद ही होगा जब पुलिस वाले मिलकर एक आदमी को पकड़ना चाहते हैं, जिसके लिए वो लोग अपनी एक फीमेल ऑफिसर को उसके साथ भेस बदल के भेज देते हैं ताकि उसको ये ना पता लगे कि ये एक फीमेल ऑफिसर और वो फीमेल ऑफिसर इसके साथ कार में जा रही होती है। लेकिन उसी बीच पुलिस वाले अचानक से आके उसको सरप्राइज कर देते हैं और गलती से इस फीमेल ऑफिसर से एक गोली चल जाती है उस आदमी के ऊपर, जिसके कारण पूरी कार क्रैश हो जाती है और वो कार क्रैश सीन बिल्कुल भी रियलिस्टिक नहीं लगता। यहाँ पे सीजीआई और वीएफएक्स को तो छोड़ ही दीजिए, यहाँ पे ये फिजिक्स के लॉस के भी विरुद्ध जाती हुई दिखती है हमको एक कार, क्योंकि जिस तरीके से कार पलटी है, उसका एक्सीडेंट हुआ है, वो बिल्कुल भी अनरियलिस्टिक लगता है और शायद ऐसा असली दुनिया में कभी हो भी ना। तो इस वजह से ये काफ़ी बेकार सीन था इस मूवी का। बाकी मूवी तो ठीक ठाक है। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इस मूवी के अंदर कहानी दिखाई गई है एक सेनेटर की जिसकी बेटी को कुछ लोग किडनैप कर लेते हैं उसके प्राइवेट स्कूल से, जिसके बाद डिटेक्टिव एलन क्रॉस इन्वेस्टिगेट करते हैं इस पूरे केस को ताकि वो पता लगा सके कि आखिर इनकी बेटी कहाँ गई है, किन लोगों ने उनको किडनैप किया है। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिला 6.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारा next worst CGI effect scene है Star Wars episode 4 a New Hope movie का जो आई थी 1997 में। ये एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी मूवी है।
वैसे तो जब ये मूवी रिलीज हुई थी यानी 1997 में, उस समय लोगों को ये मूवी बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। उस समय इस मूवी के वीएफएक्स लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए थे, लेकिन कुछ जगह पे इस मूवी के वीएफएक्स इतने अच्छे नहीं थे। और वो सीन था जब हान सोलो मिलने जाते हैं जैब द हट नाम के कैरेक्टर से, और वहाँ पे हमको साफ साफ पता लगता है कि यहाँ पे हान सोलो ग्रीन स्क्रीन के सामने सिर्फ अपने डायलॉग पढ़ रहे हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक लगता है जैब का कैरेक्टर। साफ साफ हमें पता लगता है कि यहाँ पे एक एनिमेटेड कैरेक्टर का यूज़ किया गया है। बाकी मूवी तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, स्टार वॉर की सबसे बेस्ट मूवीज़ में से एक है। तो अगर आपको ये मूवीज़ देखनी है तो आप इसके सभी पार्ट्स देख सकते हैं, इसके सभी पार्ट्स हिंदी में अवेलेबल हैं। हमारा next war CGI effect scene है I am legend movie से जो आई थी 2007 में। ये एक एक्शन एडवेंचर ड्रामा मूवी है। आप सभी को इस मूवी का वो सीन तो याद ही होगा जब विल स्मिथ अपने आप को बचा रहे होते हैं डार्क सीकर्स से। डार्क सीकर्स यानी ज़ॉम्बीज, ये सभी इंसान ज़ॉम्बीज बन गए हैं और अब इनको डार्क सीकर्स कहा जाता है। पर वहाँ पे एक जगह पे जब ये ज़ॉम्बी अपना मुंह बहुत बड़ा करता है तो वहाँ पे ऐसा लगता है जैसे इसका मुंह लास्टिक की तरह हो गया और रबड़ की तरह हो गया और ये खींच रहा है, और ये बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक लगता है। माना कि वो एक ज़ॉम्बी बन गया, लेकिन ज़ॉम्बी बनने की वजह से ये थोड़ी ना है कि उसका मुंह भी बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। ये कैरेक्टर्स असली कम और एनिमेशन ज़्यादा लग रहे थे, ऐसा लग रहा था हमारे सामने कोई एनिमेशन मूवी चल रही है। तो ये इस मूवी की थोड़ी सी कमी थी। बाकी मूवी तो बहुत अच्छी है, आप इस मूवी को देख सकते हैं। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले seven point two out of ten IMDb पर। हमारा next worst CGI effect scene है ट्रॉन लेगेसी मूवी का जो आई थी 2010 में। ये एक action adventure science fiction movie है। इस मूवी का वो सीन तो आपको याद ही होगा जब हमारा हीरो जाता है वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर, वहां पे इसकी मुलाकात होती है इसके फादर से, पर वो इसके रियल फादर नहीं होते, वो बस इसके फादर की एक डिजिटल कॉपी होती है जो उस वर्ल्ड के ऊपर राज कर रही है। वहां पे हमें देखने को मिलता है जेफ ब्रिजेस का एक यंग वर्जन, पर वो यंग वर्जन हमें रियल कम और एक एनिमेटेड वर्जन ज़्यादा लग रहा होता है। ऐसा लग रहा होता है कि सामने कोई एनिमेटेड मूवी चल रही हो। वही सीन इस मूवी का मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा था। बाकी मूवी तो बहुत अच्छी है, आपको डेफिनेटली इस मूवी के वीएफएक्स और सीजीआई और जगह पे बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले six point eight out of ten IMDb पर। हमारा next worst CGI effect scene है द मैट्रिक्स रिलोडेड मूवी का जो आई थी 2003 में। ये एक एक्शन साइंस फिक्शन मूवी है। इस मूवी का वो सीन तो आप सभी को याद ही होगा जब नियो अकेले लड़ने जाता है एजेंट स्मिथ की पूरी आर्मी से। एजेंट स्मिथ ने अपने जैसे दिखने वाले बहुत सारे लोग वहां पे बुला लिए थे जो नियो को मारने के लिए आए थे, लेकिन नियो अपनी सुपर पावर्स का यूज करते हुए उन सभी लोगों को मारना शुरू कर देता है। उसी बीच नियो एक लोहे की रॉड उठाता है और उन सब लोगों को बहुत तेजी से मारना शुरू करता है। और वहीं पे इस मूवी के वीएफएक्स थोड़े से मात खा जाते हैं, क्योंकि वहां पे हमको साफ साफ पता लगता है कि यहाँ पे किसी एनिमेटेड कैरेक्टर का यूज किया गया जैसे गेम्स के अंदर किया जाता है। वैसे तो इस मूवी को जाना जाता है सीजीआई और वीएफएक्स की दुनिया में क्रांति लाने के लिए, रेवोल्यूशन लाने के लिए, क्योंकि इस मूवी के बाद से हमको एक से बढ़कर एक सीजीआई और वीएफएक्स वाली मूवीज देखने को मिली थी। पर मुझे उम्मीद है कि इस मूवी का जो फोर्थ पार्ट बन रहा है वो फिर से एक बार सीजीआई और वीएफएक्स की दुनिया में क्रांति लेकर आएगा, रेवोल्यूशन लेकर आएगा। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है, इसके तीनों पार्ट्स हिंदी में अवेलेबल है। इस मूवी को रेटिंग्स में seven point two out of ten IMDb पर। हमारा नेक्स्ट Worst CGI effect है डाई अनदर डे मूवी का जो आई थी ईयर 2000 में। ये एक एक्शन एडवेंचर थ्रिलर मूवी है। अगर आपने ये मूवी देखी तो आपको इस मूवी का वो सीन तो याद ही होगा जब जेम्स बॉन्ड अपनी जान बचाने के लिए पानी की बहुत बड़ी बड़ी लहरों के ऊपर सर्फ कर रहे होते हैं एक पैरासूट की मदद से। वो सीन देख के साफ साफ हम लोगों को पता लग जाता है कि यहाँ पे जेम्स बॉन्ड ग्रीन स्क्रीन के सामने अपने फेशियल एक्सप्रेशन दे रहे हैं और ये सीन बिल्कुल भी असली नहीं लगता। लेकिन अगर आपने हॉलीवुड की इतनी मूवीज नहीं देखी, आपको वीएफएक्स और सीजीआई के बारे में इतना नहीं पता, तो हो सकता है आपको ये सीन भी बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक लगे।
इस मूवी के बाकी वीएफएक्स और सीजीआई सीन तो काफ़ी अच्छे हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और ये मूवी भी आपको काफ़ी पसंद आएगी। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है, इसको रेटिंग्स में 6.1 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारा नेक्स्ट Worst CGI effect है किंग कॉन्ग मूवी का, जो आई थी 2005 में। ये एक एक्शन एडवेंचर ड्रामा मूवी है। इस मूवी का वो सीन तो आप सभी को याद ही होगा जब सब लोग मिलकर इस मूवी की हीरोइन को ढूंढ रहे होते हैं क्योंकि वो लापता हो गई होती है, लेकिन उसी बीच जो मांसाहारी डायनासोर थे वो शाकाहारी डायनासोर्स के ऊपर अटैक कर देते हैं और सभी शाकाहारी डायनासोर हड़बड़ाते हुए वहां से भागने लगते हैं और वो डायनासोर्स इन लोगों के रास्ते में आ जाते हैं। वो इनको बस कुचलने ही वाले होते हैं, लेकिन ये लोग किसी तरह जान बचा के वहां से भाग रहे होते हैं। वो सीन देख के हमको साफ साफ पता लगता है कि यहाँ पे ये लोग ग्रीन स्क्रीन के आगे भाग रहे हैं, बस इधर उधर भाग रहे हैं क्योंकि इन लोगों के पीछे कोई भी डायनासोर नहीं पड़ा है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक लगते हैं। वो डायनासोर बिल्कुल भी रियलिस्टिक नहीं लगते हैं। ऐसा नहीं है कि इस मूवी के सारे वीएफएक्स और सीजीआई बेकार है। इस मूवी का वो सीन तो आपने देखा होगा जब किंग कॉन्ग मिल के एक साथ तीन तीन टीरेक्स से लड़ रहा होता है, वो सीन बिल्कुल रियलिस्टिक लगता है और बहुत अच्छा लगता है। बस ब्रोंटोसॉरस वाला सीन थोड़ा सा अनरियलिस्टिक लगता है, बाकी मूवी तो बहुत अच्छी है और आपको डेफिनेटली ये मूवी देखनी चाहिए। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है, इसको रेटिंग्स में 7.2 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारा फर्स्ट सबसे बेकार CGI effect है अल्ट्रा वायलेट मूवी का, जो आई थी 2006 में। ये एक एक्शन साइंस फिक्शन मूवी है। इस मूवी का वो सीन तो आप सभी ने देखा होगा जब हमारी फिल्म की हीरोइन अपनी बाइक भगा रही होती है दीवारों के ऊपर और उसी बीच वो सामने से जो हेलीकॉप्टर उसके ऊपर बहुत सारी बुलेट्स फायर कर रहा है और हमारी हीरोइन को एक भी बुलेट नहीं लगती और वो अपनी बाइक को उड़ाते हुए उसके हेलीकॉप्टर के पार ले जाती है और ड्राइवर को भी मार डालती है और उन लोगों को भी मार डालती है जो उसके ऊपर वो बुलेट फायर करते हैं। ये सीन सबसे बेकार सीन इस मूवी का था क्योंकि वो किसी भी तरह से रियलिस्टिक लगता ही नहीं, वो हर तरीके से अनरियलिस्टिक ही लगता है। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है, इसको रेटिंग्स मिले 4.5 आउट ऑफ 10 IMDb पर। सो गाइस आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।